कि कल अर्विंद केज्रिवाल जी की विकास पुरी में हो रही पद्यात्रा पर भारतिये जन्ता पार्टी के युवा मुर्चा के पद अधिकारियों ने हमला किया आप सब लोग उन लोगों के फेस्बुक और इंस्टाग्राम के प्रोफाइल में जाके देख सकते हैं एक आदमी जिसने हमला किया उसका नाम रोहित शेहरावत है और वो भारतिये जन्ता पार्टी युवा मुर्चा दिल्ली प्रदेश का उपाध्यक्ष है उसका नाम है रोहित शेहरावत जो दूसरा लड़का था उसके अंदर वो भारतिये जन्ता पार्टी युवा मुर्चा दिल्ली प्रदेश का जनरल सेकेट्री है अरुन दराल यानि कि प्रदेश स्तर के युवा मुर्चा के पददिकारियों ने अरुविंद केजरिवाल जी की पद्यात्रा पर हमला किया भारतिये जन्ता पार्टी बहुत डेस्परेट है और डेस्परेशन में इस तरीके के हमले अरुविंद केजरिवाल जी के उपर कराए जा रहे हैं भारतिये जन्ता पार्टी को अलोचना करने चाहिए थी विजंद्र गुपता अवरेंद्र सच्देवा इन सबको इसके अलोचना करने चाहिए इनको माफी मांगने चाहिए कि हमारे जुवा मुर्चा के पदिकारियों ने ऐसा किया हम माफी मांगते हैं मगर उसके बावजूद वे लोग माफी नहीं वे इस बात को सही टहरा रहे हूं करें जनता कर रही है यह बहुत शर्मसार करने वाली बात है अरुन दराल जो है इनके सचेव है जनरल सेकेटरी है इनका यह इंस्टाग्राम का प्रोफाइल है कल खुदी मैंने सर्ज करके इस्टाग्राम के इनका प्रोफाइल देखा था और खुदी मैंने यह जो है मेरी फोन से यह स्क्रीन शॉट निकला हुआ है अरुन दराल पॉलिटीशन स्वयम सेवक महमंत्री दिल्ली प्रदेश युवा मोर्चा भाजपा प्रत्याशी वार्ड 35 मुल्ड़का यानि की वार्ड 35 मुल्ड़का से चुनाव लड़के हारे भी हुए है भाजती जनता पार्टी के जो आदमी शर्ट उतार के नंगा ना पिट्री महमंत्री और दूसरे महान आदमी है वो रोहिष शहरावत है इनका भी प्रोफाइल जो है आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम पर उपाध्यक्ष युवा मोर्चा दिल्ली प्रदेश भाजपा निगम पार्षद उमीदवार 2017 वार्ड 19S रण होला तो जनता प्रियकारे गए दो नालायक भारतिय जनता पार्टी के कपूत यह हैं जो कांसलर का चुनाव नहीं जीत पाए वो तीन बार के जीते हुए मुख्यमंत्री के आगे नंगा नाच कर रहे हैं क्योंकि नंगा नाच करने के अलावा इनके पास और कोई चारा है नहीं नंगा त बाइ